आप सभी का सवागत है इस वीडियो सीरीज में इस वीडियो सीरीज में हम करने जा रहे हैं कम्प्यूटर के कम्पीटिटिव साम में आने वाले कुछ इंपोर्टन प्रशन शुरुबात करते हैं प्रशन नमर एक से यदि सी में किसी एरे में दस तत्व है तो उनके सबस्क्रिप्टों के मानों की रेंज क्या होगी एरे एक डाटा टाइप होता है और सी है एक प्रोग्रामिंग लैंग्विज अगर हम मेमरी के अंदर किसे एरे को दस तत्व प्रवाइड कराना चाहते हैं तो यह हमारी के मेमरी कुछ इस तरह से होती है मेमरी रेम या फिजिकल मेमरी या मैन मेमरी एक ही बात होती है और कोई भी प्रोग्राम जो शुरुआत या प्रोसेस में है एक्जिउट हो रहा है तो उसे रेम के अंदर कुछ जगह परवाइड करानी पड़ दिए तो एरे कुछ ऐसा डाटर टाइप है जो क्या करता है कंटिनियोस जगह लेता है रेम के अंदर कंटिनियोस का मतलब उसके बीच में कोई और प्रोग्राम एक्जिस्ट नहीं करेगा मालों यहां से प्रोग्राम शुरू हो रहा है तो उसके बीच के अंदर और कोई प्रोग्राम नहीं आएगा सिर्फ उसी के प्रोग्राम की फाइल्स इसके अंदर पड़ी होंगी तो कंटिनियोस स्पेस लेता है एरे तो शुरुवात मेमरी की होती है जीरो से उसी तरह से एरे की भी शुरुवात भी जीरो से ही होती है और जबकि बोला गया है दस तो जीरो से जब दम दस तक जाएंगे तो वो नो के अंदर दस एलिमेंट्स पूरी हो जाएंगी तो कुछ इसी तरह से सी के अंदर अगर हम प्रश्ण नमबर 2 हमारे पास है कंप्यूटर का वह बाग जिसे हम छूँ सकते हैं ठीक है यह काफी असान है हार्डवेर हार्डवेर वह भाग होता है जिसे हम छूँ सकते हैं और सॉफ्ट्वेर वह भाग जिसे हम छूँ नहीं सकते किसम सकते हैं तीसरा परशन है हमारे पास टेपड्राइब डाटा को । करता है इसका सइजवाब है सीखbungंश अब दो चीजिया होती है रेन्डम और सिखेंशन बता हैं रेन्डम स्स क्या है और sequential access क्या है यह जो हम music सुनते थे cassette वो है और यह है CD इसी में हम music सुनते थे हैं तो CD क्या है इसमें आप गाना तीन नंबर चार नंबर दस नंबर कहीं से भी प्ले कर सकते हो यह होती है लेकिन cassette के case में क्या था आपको जैसे आप पहले गाना सुन रहे हो आपको तीसरी गाने पर जाना है तो आपको दूसरा गाना fast forward करना पड़ता था जब भी आपको fast forward या fast backward करना पड़े या सभी जो डाटा नस्ते में आ रहा है उसे तो वह एक्सेस होती है sequential SS और अगर आप डिरेक्ट उस पर जा सके जंप कर सके तो वह होती है रेंडम एक्सेस टेप ड्राइब थी यह वाली यह क्या कराती थी रेंडम सेस्ट कराती थी और यह सीडी जो है यह रेंडम अच्सेस करवा सकती है कि अच पैस ऐस मेरे पास कर दो कोई एक्सेस डाटबेस जिस ते पहले से शुरक्षित किया जाता है उसका विशतार भाग क्या होता हैiska明白 कि आराइट की जो फाइलस है या कोई एक्सेस है ठीक यह डाटबेस के कर रहा है database जो रेकॉर्ट्स रखते हैं जिसके पारप दोजर और भी doinख raild cigar == फाइल की एक्सेंशन होगी package の app lpk creator an шelमね यह Excel की होती है MSXL की फाइल यह होती है और MSXS जो डाटाबेस स्टोर करने के काम आता है उसकी एक्सेंजन होती है MDB प्रेशन नमबर 5 हमारे पास है डैश एक इलेक्ट्रोनिक डिवाइस है जो डाटा को सूचना में प्रिवर्तित कर उसे प्रसेस करता है थोड़ा सा प्रेशन कुछ इस तरह से होने चाहिए था यह एक्ट्रोनिक डिवाइस है जो डाटा को प्रोसेस कर उसे प्रवर्तित करता है तो उसका नाम क्या होता है कम्प्यूटर डाटा को पहले अंदर स्टोर करेगा फिर उस पर प्रोसेस करेगा और उसके बाद वह सूचना में प्रवर्तित हो जाएगा और वह होता है कम्प्यूटर कम्प्यूटर यह का आप कर सकता है प्रश्टर नंबर पांच हमारे पास है प्रीडिफाइंड मीनिंग वाला करेक्टरों का एक समुग यह क्या होता है डाटा बीस अब इसमें कुछ वर्ड है जैसे प्रीडिफाइंड करेक्टर ठीक है तो यह सोड़ा समझ लेते हैं प्रीडिफाइंड का मतलब वह चीजे या वो शब्द जिनको computer का already meaning पता होता है इसे कि C language के अंदर बात करें तो C language के अंदर हम लगते हैं प्रीफ अगर लिखते हैं तो इसका मतलब computer को पहले से पता होता है कि इसके बाद में जो लिखा जाएगा वो मुझे सिधा सिधा स्क्रीन पे प्रिंट कराना होता है तो इन किसमों को क्या कहा जाता है डाटा बीस प्रेश्टर नुबर छे हमारे पास है compiler higher level प्रोग्रामों को machine language में translate करता है जिसे कहते हैं इसका सही answer है object code compiler क्या चीज है compiler वो चीज है जो हम मालुसी के अंदर कोई प्रोग्राम लिख रहे हैं तो क्या उसे computer को बता होता है कि इसे क्या करना है नहीं बता होता computer को क्या करना होता है तो वो बताता कौन है computer को वो compiler होता है या interpreter होता है या assembler होता है वो बताता है कि इस code को कैसे interpretate करना है कि computer वो specific काम करें जो हम उससे लेना चाहते हैं ठीक है तो यह compiler से object code में प्रवर्तित कर देगा अगर C की program की बात करें हमने एक program लिखा है C भाषा के अंदर तो उस भाषा की program को क्या गयते हैं source code जब वो compiler उसे compile कर देता है या interpreter इंटर्प्रेट कर देता है या assembler उसे बदल देता है जब जिस चीज़ में बदलते हैं वो होता है object code और जब बदल के 0101 की form में आ जाता है जिसे computer असानी से पढ़ सकता है या machine language में आ जाता है तो उसे कहते हैं machine code या machine language question no.7 हमारे पास floppy disk में data डैश नामक rings पर record किया जाता है डैश नामक rings इस store किया जाता है तो डिस्क की structure देख लेते हैं किस तरह की होती है इसका answer भी पढ़ लेते हैं कौन सा होता है यह कोई केते हैं tracks केते हैं tracks के बाद जब यह कुछ portion हो बनते हैं इस तरह से इस portion को क्या कहेंगे इसको कहेते हैं sector तो यह पूछ क्या रहा है floppy disk में data डैश नामक rings rings कौन सी होती है इसमें tracks तो इसका answer क्या हो जाएगा इस in tracks के अंदर data store होता है hard disk के case में भी यही है floppy disk में यही है जहां पर डिस्क का नाम आ जाए वहां पर यह सेम रहेगा इन चीज़ों क्या कहते हैं tracks और इन चीज़ों को यह जो जगा बनती है इनको कहते हैं sectors प्रस्ट नमबर आर्ट क्या कहता है किसी समस्या के समाधान या किसी काहली को करने के लिए चर्णबद रूप से लिखे कई अदेशों के समू को कहा जाता है इसका answer होता है algorithm और और बता दे कैसे जैसे कि मालो आपने college जाना है तो पहला step होगा आप उठेंगे wake up दूसरा आप नहाएंगे ठीक है fresh होंगे तीसरा क्या है आप खाना वगरा खाएंगे उसके बाद चार नमबर आप विकल वगरा पे college पहुंचेंगे और पांचपा नमबर है आप पहुंचाएंगे destination पर तो आपको इसी sequence के अंदर इसी काम को करना पड़ता है computer के अंदर किसी problem को हल करने के लिए program क्या करता है ठीक है इनी चीजों को follow करता है और इनी चीजों के समूब को क्या कहा जाता है algorithm clear question number 9 है हमारे पास telephone system द्वारा transmission करने के लिए और पुन वापसी है तो digital computer signal को analog signal में प्रवर्थित करने वाला device होता है यह device कौन सा होता है यह होता है modem ठीक यह modem होता है काम कैसे करता है जब भी जो internet हम यूज करते हैं या device जो हम यूज करते हैं तो signals किस तरह से आते हैं कुछी तरह से analog signals कहा जाता है नि और हमारा computer system समझता है वो होता है signal कुछ तरह का होता है वो digital signal समझता है तो बीच में a-c device होती है जो इन analog signals को digital करें और digital signals को analogs में convert करें तो वो होता है modem यह modem होता है, modem का full form modulator, demodulator, जब भी यह बाहर से कोई data computer के अंदर लेके आता है तो analog को digital में convert करता है और जब से computer के अंदर से कोई data बाहर बेचता है इंटरनेट पे तो यह digital को analog में convert करता है question number 10 है हमारे पास, आपके computer का everything component या तो dash होता है या ठीक है, इसका जवाब क्या है आपका computer किन चीजों से बना है, ये बूप फुचना चाहता है, तो आपके computer या दुनिया का कोई भी computer सिर्फ दो चीजों से बना है, hardware या software, computer के जो भी instrument लगे हुई है, या जो भी configuration है computer की, या तो वो hardware होता है, या वो software होता है इन दोनों चीजों के अंदर सबी चीज़ें आ जाती है, चाहिए वो आपका monitor हो, program हो, कोई भी चीज़ें, hardware होता है, या software होता है question number 11 है हमारे पास, software का प्राथमिक प्रियोजन, data को डेश में प्रवर्तित करना होता है data को हम जैसे भी पढ़ते आई है, data को process करने के बाद क्या होता है, सूचना बनता है तो हम कोई भी software या program बनाते हैं computer के लिए, तो वो किस काम के लिए बनाते हैं, हमारे पास कुछ data है हम उसे manually थोड़ा अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, manage नहीं कर पा रहे हैं, तो हम क्या बनाते हैं, computer बनाते हैं कि उस data को अच्छे से convert करा जाए या चिसी process किया जाए, तो क्या होगा, data को जो program जो हमने बनाया, उसका main जो काम है data को सूचना में प्रवर्तित करना इसलिए program को बनाया जाता है, और बाद में उससे कुछ extra काम लिये जाते हैं, जिसे data को send करना या receive करना, उसके बाद की काम होते हैं, लेकिन किसी program का पहला, या software का पहला काम क्या हो जाए, data को सूचना में प्रवर्तित करना प्रश्ट नमबर 12 है हमारे पास, बिना cable प्रिप्त किये गए या किये network को connect करने वाली device को रेश कहते हैं, बिना तार के क्या करना है हमने, network किसी समू से जुड़ना है, तो वो कौन सी device है जो हमें, या कौन सी technique है, जो हमें उस समू से जोड़ सकती है बिना तार के, बिना त क्या एसी device होती है, जो wireless devices वो devices हैं, जो बिना तार के हमें allow करती हैं, किसी network से जुड़ने के लिए, wireless device कौन कौन सी हो सकती है हमारे पास, जिसे कि हम Bluetooth, Wi-Fi, Li-Fi भी आपने सुना होगा, ठीक है, infrared, यह सभी wireless techniques या devices या कह सकते हैं, जो हमें wireless बिना तार के किसी चीज से, या किस नेटवर्क से जुड़ने में मदद करती है, प्रशन नमर 13 है मारे पास, spreadsheet में cell को नेमनुसार प्रवाशित किया जाता है, spreadsheet क्या चीज है, Microsoft Excel के अंदर हम जो हम काम करते हैं, तो हम काम करते हैं, spreadsheet के अंदर, ठीक है, तो पहला प्रशन तो यह हो गया, spreadsheet किसे कहते है, Excel के और वो हम काम करते हैं, कुछ इस तरह के rows और column के अंदर, इस cell के अंदर हम data store करते हैं, यह होती है rows, horizontal lines, और यह होती है columns, vertical lines, ठीक है, इनकी जो intersection होती है, यह जो डिब्बा बना रही है, इस डिब्बे को क्या करते हैं, cell, तो अभी प्रशन पर आते है, spreadsheet में cell को, या cell किसके दुआरा प्रबाशित किया जाता है, तो क्या होते हैं, row और column का intersection, spreadsheet की बात करें, Excel, Excel के अंदर spreadsheet बनाए जाती है, और इनकी extension क्या होती है, xls, 2007 तक के version के अंदर, और 2007 के बाद के version में क्या होते है, xls, ठीक है, यह इसकी extension होती है, question number 14 है हमारे पास, पत्तर लिखने जैसे कार्य करने के लिए परियोक्त software के परकार को dash कहते है, पत्तर लिखना है हमें, ठीक है, तो पत्तर लिखने के लिए आपके चीज को यूज कर रहे हैं, वेसे अगर देखा जाए, तो हम यूज कर रहे हैं, MS Word को, MS Word क्या है, एक application software है, utility software कोन से होते हैं, जैसे की notepad हो गया, calculator हो गया, यह चीजें utility software के अंदर आती हैं, जो कि एक printing system के अंदर पहले से ही inbuilt होती है, उन्हें utility applications के यह software कहा जाता है, और application software वो जो user अपनी specific नीद के लिए बनाते हैं, जैसे की MS Word बना है, टेक्स्ट के उपर काम करने के लिए, प्रेशन नमर 15 है मारे पास, किसी शब्द को highlight करने के लिए आप क्या करेंगे, आप cursor को शब्द के आगे रखते हैं, और फिर, ठीक है, तो यह कुछ दो तरह से प्रेशन को पढ़ा जा सकता है, अगर text हमने select करना है, कुछ लिखा हुआ है, नोट पेड के अंदर, उसे select कर करना है, फिर तो आप क्या करेंगे, cursor को आगे रखके, mouse को drag करेंगे, click करने के बाद, तो वो उतना portion select हो जाएगा, अगर icons की बात करते हैं, अगर उसमें कुछ ऐसा modification आजाए, प्रेशन के अंदर, icons को कैसे select करते हैं, तो icon के ऊपर आपको cursor को लेके जाना है, और left click करना है, तो किसी चीज को या icon को select करने के लिए ये वाला option ठीक रहता है, mouse को एक बार click करते हैं, और text के किसी लंबी line के अंदर से आपने कुछ portion select करना है, तो आप उस word के आगे mouse को hold करेंगे, और उससे select करेंगे, तो ये text select आपका हो जाएगा, ठीन है, ये दो तरह से question को लिया जा सकता है, question number 16 हमारे पास है, ये कहता है, डेश में specific name और शब्द होते हैं, जो algorithm के logical steps व्यक्त करते हैं, इसका right answer है programming language, अभी case से आप एक बात सुनिए, आपको कोई काम करना है, आपने market से कुछ चीज लेकिया आनी है, आपको कुछ steps लगेंगे, जैसे कि आपने एक number पे cash market में पहुंच गए, चार नमबर पे आपने वो चीज खरी दी, और पांच नमबर पे आप घर वापस आ गए, इस चीज को हम algorithm करेते हैं, अगर C language की बात करें, तो इसमें क्या होता है, अगर आपने कुछ print करना है, ठीक है, तो पहले आप print करवाना चाहते हो, जैकर print कैसे ह होगा, पहले आपको कुछ input देना ही पड़ेंगी, तो input के लिए आपको क्या देना पड़ेगा, scanf, scanf एक function होता है, जो input आप से लेगा, उसके बाद printf, जो उस चीज को print कराएगा screen पे, तो ये scanf और printf क्या है, ये वो specific word है, ठीक है, जो एक algorithm के अंदर, किसी काम को करने के लिए यूज करते हैं, तो programming language के अंदर, वो specific नियम, ठीक है, और शब्द होते हैं, जो कि algorithm के logical steps को व्यक्त करते हैं, तो programming languages का right answer है, प्रश्चन नमबर 17 है हमारे पास, website address एक unique नाम होता है, जो web पर एक specific task को identify करता है, ठीक है, website जैसे की, http colon slash slash www.google.com, ये होती है, एक website, इस पे पहुंचने के लिए हमें चाहिए होता है, एक web browser, web browser के अंदर एक जगह होती है, url, url के अंदर आपको इस चीज को paste करना होता है, ठीक, उसके बाद, enter करने के बाद, आप इस website तक पहुंच जाएंगे, कहां तक पहुंच जाएंगे, website तक, तो website address एक वो चीज है, जिसके जरीए, हम एक website तक पहुंच सकते हैं, या उस website को एक identify वो करवा सकता है, question number 18 हमारे पास है अभी, किसी directory को उटाने के लिए, कौन सा अदेश दिया जाता है, नीचे कुछ commands है, ये commands है, MS-DOS की commands, MS-DOS क्या है, एक operating system, जो की CUI based है, character user interface है, अगर हमने कुछ काम करना है, तो हमें commands देने पढ़ेंगे, keyboard से, ठीक है, तो directory मतलब folder, folder को delete करने के लिए, rd, remove directory, ठीक है, इस command का use करते हैं, md command क्या करती है, make directory, directory को बनाने के लिए, folder को बनाने के लिए, cd, change directory, अगर आप किसी एक folder में अभी काम कर रहे हैं, दूसरे folder में जाना है आपको, तो आप cd, change directory को use कर सकते हैं, question number 18 हमारे पास है, word processing program में दूआरा किस परकार की file create की जाती है, word processing जो program है, वो एक document file बनाते हैं, चीक है, और word processing software कौन सा होता है, ms word, ms word से एक document file बनेगी, अगर बात करें excel की, तो excel से worksheet file बनेगी, अगर बात करते हैं, एक database, जो ms access होता है, उससे database file त्यार होती है, ठीक है, तो word processing जो की text या उसके related जो भी software है, वो एक document file बनाते हैं, और ms word की document file की extension होती है, dot d o c, 2007 से पहले के version में, और dot d o c x, 2007 के बाद के जो version है, उनकी जो extension है, d o c x होती है, question number 19 हमारे पास है, एक unique नाम होता है, जो आप सूचना की किसी एक file को देते हैं, files को नाम देने की बात कर रहा है, तो file को नाम को क्या कहते हैं, file name, जिसके हमने एक गाना store किया है, तो गाने का नाम मालो, abc है, तो abc.mp3 उस file का नाम होगा, या उसका एक unique नाम होगा, जिबकि बात करें extension की, तो extension unique नहीं होती, मालो, एक folder के अंदर काफी सारे गाने हैं, तो सभी की format.mp3 हो सकती है, लेकिन उनका नाम जो है, file name, वो हमेशा unique रहता है, question number 20, floppy disk का उप्योग किस लिए होता है, तो floppy disk मां आपको बता दूँ क्या चीज होती है, ये एक storage device होती है, जो कि आजकल जैसे pen drive वगरा होती है, उस time में क्या थी, floppy disk, जो कि 1.4 MB का data अपने अंदर store कर सकती थी, और एक computer से दूसरे computer के अंदर data transfer हम इसके जरीए कर सकते थी, तो ये क्या करती है, सूचना या data को store करने के लिए इस्तेमाल होता है इसका, question number 21, input device का एक उदारन है, input device वो चीज़ें या वो devices जिनसे computer के अंदर data डाला जा सकता है, तो वो कौन कौन से चीज़ें हैं, keyboard है, mouse है, ये दो चीज़ें हैं, एक और तिन, इनसे keyboard के अंदर data डाला जा सकता है, और भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि microphone, scanner, ठीक है, fingerprint readers, ये सारे input devices होती हैं, और output devices कौन कौन से, monitor हो गया, speaker हो गया, printer हो गया, ये सारे output devices होती है, question number 22 है हमारे पास, ये से शब्द हैं, जिने प्रोग्रामिंग लेंग्वेज ने अपने प्रियोग हेतु अलग रखा है, ठीक है, वो शब्द जो प्रोग्रामिंग लेंग्वेज के लिए अपना अलग मतलब रखते हैं, हम एसे ही किसी चीज को वो नाम नहीं दे सकते, वो होते हैं, reserved words, जैसे कि कुछ चीज प्रिंट करवानी है, तो printf किसी बाशे की बात कर रहे हैं, और scan करवानी है, input हमने keyword से, तो scan है, ठीक है, ये वो words हैं, जो सी ने अपने reserve रखे हुए हैं, अपने खास काम के लिए, ठीक है, तो ये से शब्द वो, जैने programming language ने अपने लिए, अलग रखा है, वो होते हैं, reserved words, प्रस्ट नमबर 23 है, मारे पास है, dash ac commands होती है, जिने select किया जा सकता है, ठीक है, dash mail, तो वो कहां होती है, menu, menu एक ऐसा बटन होता है, आपने programs के अंदर देखा होगा, जिससे पर आप click करते हो, तो उसके अंदर काफी सारे commands खुल जाते हैं, जैसे कि आप file, जिसे paint के अंदर file का button है, जब आप click करोगे, तो आपके screen में काफी सारे option आजाएंगी, save का, open का, delete का, ठीक है, तो उसमें open, delete, new, यह क्या है, यह commands है, ठीक है, किस commands के अंदर, menu के अंदर, menu में ऐसी commands होती है, जिने select किया जा सकता है, तो आप इनको select कर सकते हैं, और नई file बना सकते हैं, delete कर सकते हैं, save कर सकते हैं, तो menu के अंदर, इसी commands होती है, question number 24 है, हमारे पास, Linux में current directory, बदलने के लिए, क्या आदेश दिया जाता है, सब से पहले, Linux क्या है, एक operating system है, जिसे मारा windows है, उसी तरह से, Linux भी एक operating system है, ठीक है, उसमे current directory, मतलब एक folder, एक folder से दूसरे folder में जाने के लि सकते हैं, cd command का यूज़ करना पड़ेगा, cd मतलब change directory, प्रस्टन नमबर 25 है, हमारे पास, computer में, या computer citizenship में, kb का पूरा नाम क्या है, ठीक है, तो इसका पूरा नाम होता है, kilobyte, अब कई बार ये b जो है, k के साथ में, ये कई बार बड़ा capital b होता है, कई बार small b होता है, byte से, byte और इसका मतलब होता है, bit, अब byte और bit में आपको फर्क समझना है, जो bit जो है, binary के अंदर, जैसे 0 या 1, ठीक है, तो ये 1 bit है, ये भी 1 bit है, ये भी 1 bit है, bit का मतलब 0 हो सकता है, या 1 हो सकता है, सिर्फ एक या जो symbol होगा, वही होगा bit के अंदर, येकिन byte के अंदर क्या होता है, इन जो सो 8 के समुग को, हम byte केते हैं, या आप सीधी बाशा में के सकते हैं, एक byte जो होता है, वो बराबर होता है, 8 bits के, ठीक है, तो capital B का मतलब, और, small b का मतलब, bit से, capital B, byte, और small b, bit, प्रश्टन नंबर 26 है, अभी हमारे पास, .bas, .dos, .htm, किसके उधारन है, असल में क्या है, ये सबी हैं, extensions, तो इसका सही जवाब है, extension, और extension अभी देखते हैं, क्या चीज़ होती है, extension वो चीज़ होती है, जो computer को बताती है, कि ये file किस तरह की file है, जैसे कि अगर MP3 files हैं, गानों की files हैं, तो उनके नाम के बाद, ये पहले कोई नाम आ जाएगा, फिर MP3 लगा होगा, तो इस computer को पता चल जाएगा, कि ये एक audio file है, और जैसे ही अगर text file है, MS Word के अंदर file बनाई हमने, कोई नाम आ जाएगा, फिर dot, फिर doc आ गया, तो computer को पता चल जाएगा, कि ये एक document file है, एक word file है, और इसे MS Word में खोलना है, तो ये जो file के नाम के बाद, dot के बाद, जो भी दिया जाता है, नाम, इसे कहते हैं, extension, जो बताता है, कि ये file किस परकार की है, question number 27, अभी हमारे पास है, ये कहता है, प्रयोक्ता जो accomplish करना चाहता है, उसे computer दोआरा execute किये जाने वाले instructions में translate की प्रकरिया को कहते हैं, question काफी तकड़ा है, इसे समझेए, प्रयोक्ता यान कि हम, जो accomplish मतलब करना चाहते हैं, या काम को करना चाहते हैं, वह एक ही बात है, तो उसे computer दोआरा हमने वो काम करवाना है, computer दोआरा execute मतलब करवाना है, computer दोआरा, तो क्या करता है, instruction जुँ है, उनको translate करना है, instruction कौन से, जैसे हम manually काम करते हैं, कोई, जैसे हमने कोई जोड़ गटाओ का काम करना है, तो हमने document पर लिखना पड़ता है, जोड़ करना पड़ता है, result लिखना पड़ता है, तो वो कुछ काम, जो manually कर रहे हैं, उसे की भाषा में एक प्रोग्राम बनाना जिससे की कंप्यूटर उस काम को कर पाए जो अभी तक हम मैनुली कर पा रहे हैं तो प्रोग्राम्मिंग इसका सही जो आंसर है अभी इसको दुबारा पढ़ते हैं प्रयुक्ता जो कंप्लिश करना चाहता है उसे कंप्यूटर दौरा ए प्रोग्राम के अंदर लिखना पढ़ेगा तभी वो कंप्यूटर काम कर पाएगा तो सही आंसर है प्रोग्रामिंग उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी इस चेनल को सुब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें हम इस वीडियो सेरीज्झ के अंदर और इस चैनल के कंप्यूटर